शुपरबाद बच्चों तैसे हैं आप आशा करती हूँ आप लोग कुशल हैं और सुरक्षित हैं हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है मैरेश मा आपके हिंदी अध्यापी का बच्चों आज मैं आपको एक कहानी बताओंगी जिसका नाम है मोटू राजा पतलुकुता एक हिंदी नाइतिक कहानी है हिंदी मॉरल स्टोरी एक मोटा राजा था उसकी तोन भी निकली हुई थी वह चल भी नहीं पाता था उस राजा के पास एक पतलुकुता था एक कहानी बहुत पुरानी है इस कहानी में एक मोटा राजा था उसकी तोन भी निकली हुई थी यानि उसका पेट बहुत बड़ा था उस राजे का पेट इतना बड़ा था, वो इतना मोटा था कि चल भी नहीं पाता था और उसका जो कुत्ता था, पालतु कुत्ता, वो बहुत पतला था, पतलु कुत्ता बच्चों, यहाँ पर कुछ नई और कटिन शब्द इस तरह से है मोटा राजा, तोन, पतलु कुत्ता, इनका हर्थ मोटा फैट, राजा किंग, तोन बेल्ली, पतलु लीन, कुत्ता डॉग एक दिन मोटु राजा अपनी कुत्ते के साथ बैठा हुआ था, पतलु कुत्ते को एक बिल्ली दिखी वह बिल्ली मियाओ मियाओ चिला रही थी बच्चों, राजा एक दिन बाहर निकले और अपनी कुत्ते के साथ बैठे हुए थे इस कुत्ते की निजर बिल्ली पर पड़ती है पतलु कुत्ते को एक बिल्ली दिखती है वह बिल्ली क्या कर रही है? मियाओ मियाओ चिला रही थी मियाओ मियाओ कर रही थी यहाँ पर कटीन और नए शब्दी इस तरह से है दिन, बिल्ली, चिलाना इनकार्थ, दिन, डे, बिल्ली, क्याट, चिलाना, शौटिंग पतलो कुत्ता उसके पीछे भागा जो बिल्ली मियाओ मियाओ चिला रही थी उसे देखने के बाद कुत्ता उसके पीछे भागा पतलो कुत्ते को देखकर बिल्ली भागी और उसे पकड़ने के लिए मोटराजा भी भागा पतलो कुत्ता उसके पीछे भागा हमने बढ़ा है कि बिल्ली मियाओ मियाओ चिला रही थी उसे देखने के बाद कुत्ता उस बिल्ली के पीछे भागा पतलो कुत्ता उसके पीछे भागा पतलो कुत्ते को देखकर बिल्ली भागी भागी और उसे पकड़ने के लिए मोटो राजा भी भागा सब एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं बिल्ली के पीछे कुत्ता, कुत्ते के पीछे मोटो राजा, चलो बच्चों, यहां के नए और कटिन शब्द इस तरह से है, उन्हें कुरुपया रेखांकित कीजिएगा, पीछे भागा, देखकर पकडने, इनका आर्थ इस तरह से है, पीछे बेहाइंड, देखकर आफ्टर सी, पकडने, कैच, भागा, रान, मोटो राजा, पतलु कुत्ता, दोनों भागते रहे, भागते रहे, चार दिन भागते रहे, आखिर में मोटो राजा ने पतलु कुत्ते को पकड़ लिया, बता वो क्यों पकड़ लिया, मोटो राजा, पतलु कुत्ता, दोनों भागते र चार दिन भागते रहे, कुत्ते के पीछे, कुत्ता चार दिन भागा, उसके पीछे, मोट राजा भी चार दिन तक भागता रहा, आखिर में मोट राजा ने पतलू कुत्ते को पकड़ लिया, बताओ क्यों पकड़ लिया, सोचो बचो, उससे पहले, आप नए और कटिन शब् इस तरह से ही चार आखिर पकड़ इनके अर्थ चार फोर आखिर आफ्टर आल पकड़ कैच क्योंकि मोटू राजा पतला हो गया था ना नैतिक शीक्षा बैठे रहने से मोठा पा आता है और धेर सारी बीमारी भी लाता है बच्चों यहाँ पर देखो चार दिन तक कुट्टा भागता रहा उसके पीचे मोठू राजा भी भागता रहा चार दिन लगातार भाग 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 के मोठू राजा बन गया पतला उसका मोठा पा कम हो गया इसलिए वो अब तंदरस्त है वो अब कही भी जा सकता है तब राजा मोठा था तब वो चल भी नहीं पाता था मगर उसने कोशिश की क्यों अपने पालतू कुत्ते के पीचर भाग कर बच्चों आप लोगों को कोशिश करनी चाहिए बैट के रहने से आपका मोठा पा बढ़ जाता है इस कहानी से हमें नयतिक सिक्षा यह मिलती है कि बैटे रहने से मोटा पा आता है और धेड़ सारी बीमारी भी लाता है अगर हम मोटे हो जाए तो हमें फ्री में बीमारी भी आजाएगी इसलिए आप कृपया वैयाम करते रहिएगगा क म१्य आई रिंप चलो बच्चों इसह यही मिलती है की बैठे रे हने से मोठा पा आता है और धेर सारे विमारी अलता है तो इसलिए हमें क्षिया करना चाहिए हमें परिश्रम करना चाहिए, मेहनत करना चाहिए, बैट के रहने से, बैट के बीमारी को नहीं बुलाना चाहिए, यहाँ पर नए और कटिन शब्दिस तरह से है, क्योंकि अब नइतिक शिक्षा, डेट सारी बीमारी, उनके अर्थ, क्योंकि, बिकॉस, अब नउ, नइतिक शिक्षा, मौरल एड़ुकेशन, धेट सारी बीमारी, लॉट अफ इल्लेंस, चलो बच्चों बचाओ, राजा कैसा था, और उसकी क्या निकली हुई थी, राजा मोटा था, और उसकी तोन निकली हुई थी, दूसरा सवाल इस तरह से है राजा के पास कौन सा पालतु जानवर था? राजा के पास एक कुत्ता था कुत्ता कैसा था? पतला था राजा के पास एक पतलु कुत्ता था बचून तीसरा सवाल इस तरह से है पालतु कुत्ते को क्या दिखी? पालतो कुत्ते को एक बिल्ली दिखी राजा और कुत्ता कितनी दिन भागे पूरे चार दिन भागे राजा और कुत्ता चार दिन भागे क्या पता सकते हैं राजा ने कुत्ते को कैसे पकड़ा मोटु राजा पतला हो गया था इसलिए वहाँ कुट्टे को पकड़ सका अगर मोटू राजा भागता नहीं तो पतला नहीं हो सकता था और ना ही कुट्टे को पकड़ पाता बीमारियां कब आती हैं? लगातार बैठे रेने से बीमारियां आती हैं बच्चों इसलिए लगातार मत बैठो पेश है आपके लिए एक आनिमेशन वीडियो मोटू राजा पतलू कुत्ता एक मोटा राजा था उसकी तोंद भी निकली हुई थी वो चल भी नहीं पाता था उस राजा के पास एक पालतू कुत्ता था एक दिन मोटू राजा अपने कुत्ते के साथ बैठा हुआ था पालतू कुत्ते को एक बिल्ली दिखी वो बिल्ली म्याव म्याव चल ला रही थी पालतू कुत्ता उसकी पीछे भागा पालतू को देखा बिल्ली भागी और उसको पकड़ने के लिए मोटू राजा भी भागा मोटू राजा पतलू कुत्ते दोनों भागते रहे भागते रहे, चार दिन भागते रहे आखिर में मोटू राजा ने पतलू कुत्ते को पकड़ लिया बताओ, क्यों पकड़ लिया? यू कि मोटू राजा अब बतला हो गया था ना Moral of the story is Do exercise and stay fit always धन्यवाद बच्चों